हेलो गाइज आप सभी क्या आपके अपने चैनल पोटल है एकस्प्रेस में एक बाफ फिर्जा स्वागत है जैसा कि आपने देखे लेंगे आज हम देखेंगे वर्किंग फंक्शन का सुमिता रोरा का क्लास 12 का टैप C का क्वेशन नम्बर 9 क्या है राइट पर्ग्राम वह जन्रेंट आप सब्सक्राइक प्रग्राइब कर देखेंगे वीडियो शुरु करतें है सो गाई से लिए देख लेते हैं क्वेशन नमन नहीं हमारा क्या करना है राइट अ प्रोग्राम दैट जेनरेट अ सिरीज यूजिंग फंक्षन फिच टेख फर्स्ट एंड लास्ट टर्म वैल्यूस ऑफ देख करना है एंड जेन जेनरेट फोर्ट टर्म दैट आर इक्वी डिस्टेंस मलब कि न हमें न क्या कराना है पहले इतना समझी कि न एक मही हम फ्रस्ट टर्म पूट कराना फिर न लास्ट टर्म पूट करना और न हमें न एक्जांपल जीडिद ओंब तो ज्दया रगहें इसमें एग्जांपल भी दिए इफ टू на तो यहां पर देखिए यहां पर क्या है फोट टम न रिटर्न अब यह कैसे रिटर्न होँ है वन और सैवन फंक्शन के अंदर फिर फंक्शन एवालुएट करके यहां 3 और 5 उसको लाना है तो वह सब कैसे करेंगे चलिए इसका एंसर देखते हैं तो दिखिए गयाई यहां प आपको ना क्लास 11 में 9 में इस और 10 में आपने पढ़ाई होगा अरिथमेटिक प्रोगेशन तो एरिथमेटिक सीरीज भी आपने पढ़ी होगी उसमें आप क्या करते थे एंस टर्म इसक्वल टू ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी आपको मालू होगा है जहां पर यह होता क्यसे किया मैने एकना सियार नाम काने कन एकना फंक्शन को डिफाइन कर दिया उसमें 2 पैरामिटर्स ले लिए ए और जो ए और और भी क्या होगा यहां पर 7 जो रहेगा वहिसा अमने और गूमेंट की थ्रू जाएंगे इसलिए मैंने यहां पर बीमान धिफ्रेंस इन लो लिए किकी ना अगर आपने फॉर्मुला अगर जानते होंगे तो फॉर्मुला में यहां हैस्टेक में लिखता हूँ जैसे एं इस इक्वल टू टू ए प्लस एन माइनस वन इन्टू डी आप फॉर्मुला इस दम अच्छी तरीके सापको तो मालूम ही होगा आपने क्लास 10 मे में पढ़ा होगा और इलाओं में भी पड़े होंगे है उमीद करता हूं मैं अगर आपने लिया है तो आप 11 में पढ़े होगा नहीं तो आप 10 में तो पक्का पड़े होगे एरहमेंटी प्रॉफ्च्छिन तो उसी का फॉर्मुला आपको ये आपको दिख रहा है तो हमें सब्सक्राइब पकार सब्सक्राइब काई गाल गया सब्सक्राइब ऐस जिन घ्राइब यहां तो मेंडमि आपकर सब्सक्राइब जाएकी हो जाएक्ट पतलों तो इसफी कि यहाई तो इस लिए गी को दो लेखनले पर नहीं को यहाई जाएगा तो इस्से हमारा ना दी कि वन्लम decision सेट करके दिघेंगे डिख नंबर को सिंपल तो हमें डी की वैल्यूम चल गए कमण डिफरेंस मालूम चल जाए थी तो वस्त टर्म आपको मालूम ही तो सकेंड इंफन क्या होदा है एप्लस डि वारस्ट बोलकिक आपन लिखरण साहँ खरोसर घरर अर्पार हिर सेमने सी दितेंस तो केंहें माद हीनफित कीजिकं ही फिर गडीक फीर एक एप रहाएगी नहीं लिख रहे हम यहां पर भी आजाएगा तो मुईत करता हूं कि आपको यह फंडा पूरा समझ में आ गया होगा फॉर्मुला से मैंने आपको बता दिया जिसा आपको फुली तरीके से दमसानी से क्लियर हो गया है अब चलिए मैंने यूजर से इंपूट कर आया फर्स्टन इंटर फर्स्टन फिर यहां पर मैंने लास्ट नाम के वेरिवल में इंटर लास्ट तो नहीं मैंने आपको फॉर्मुला समझ में आगा में फंडा दे ही था की वैल्यू हमने निकाली है और ने इसक आप और भी सिरीज ले लिजे टू ले लिजे टेबल में यहां पर मैं तू इंटर कर देता हूं फिर फोर्थ यहां पर कॉमा डिफ्रेंस टू रहेगा यहां पर मैंने टू कर टेबल ही समझ लिजे टू फोर्ट शिक्स आया लास्ट टर्म जो है फोर्ट टर्म वो एट है राइट गास दो यही लास्ट टर्म एट है आप और भी एक्जांपल की तरू आप समझ सकते हैं पर अब मैं उम्मिद करता हूं कि आपको यह प्रोग्राम तो पूरा अच्छी तरह के समझ में आगा बस यहां पर इंपोर्टेंट सी यही था उजो कि आपको मैंने अच्छे से क्लियर कर दिया गास्ट आज के वीडियों सुर्फ इतना ही अब आप से में देने नेस्ट व